नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में थ्री फेज induction motor को क्यों एक रोटेटिंग TRILOCHAN क्यों कहते हैं, आज हम इस वीडियो में उसके बारे में डिटेल में डिस्कशन करेंगे। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो देखो आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। देखो जो थ्री फेज induction motor होता है उसको हम एक रोटेटिंग TRILOCHAN क्यों कहते हैं। देखो तो कुछ तो सिमिलरिटी होगा जो थ्री फेज induction motor और TRILOCHAN के बीच में कुछ तो सिमिलरिटी होगा, जिसलिए थ्री फेज induction motor को हम एक रोटेटिंग TRILOCHAN कहते हैं। तो देखो क्या क्या पॉइंट है। पहला पॉइंट देखो, both the transformer and induction motor works on the same principle. देखो TRILOCHAN और induction motor दोनों एक जैसा एक ही प्रिंसिपल में काम करते हैं। वो प्रिंसिपल क्या है? Faraday's law of electromagnetic induction. इसी प्रिंसिपल में TRILOCHAN भी काम करता है और ये थ्री फेज induction motor भी काम करता है। तो देखो ये जो TRILOCHAN होता है उसका ये प्राइमरी वाइंडिंग जहाँ पर हम इलेक्ट्रिसिटी या पावर इनपुट देते हैं, सप्लाई देते हैं, उसको हम इनपुट, उसको प्राइमरी वाइंडिंग कहते हैं, और जहाँ से हम आउटपुट लेते हैं उसको हम सेकेंडरी वाइंडिंग कहते हैं। ऐसे ही ये हमारा थ्री फेज induction motor है, जहाँ पर हम सप्लाई देते हैं वो, उस, उसको हम स्टार्टर कहते हैं। वो प्राइमरी वाइंडिंग जैसा TRILOCHAN का प्राइमरी, प्राइमरी वाइंडिंग जैसे काम करता है, ये थ्री फेज induction motor का स्टार्टर भी प्राइमरी वाइंडिंग जैसा ही काम करता है। और जो सेकेंडरी वाइंडिंग जहाँ से हम सप्लाई लेते हैं, जो हमारा थ्री फेज induction motor होता है उसका जो रोटर होता है वो सेकेंडरी वाइंडिंग जैसा ही काम करता है। तो TRILOCHAN की primary winding, three phase induction की induction motor की स्टार्टर वाइंडिंग और TRILOCHAN की सेकेंडरी वाइंडिंग और three phase, three phase induction motor की रोटर वाइंडिंग एक जैसे काम करते हैं। उसके बाद देखो नेक्स्ट पॉइंट क्या है, but the secondary winding of the transformer is static. लेकिन जो TRILOCHAN की जो सेकेंडरी वाइंडिंग होता है वो स्टैटिक होता है, कोई भी रोटेटिंग पार्ट नहीं होता है, ये रोटेट नहीं करता है। लेकिन जो सेकेंडरी वाइंडिंग या रोटर जो होता है थ्री फेज induction motor का, वो घूमता है, रोटेट करता है। ये होता है मेन डिफरेंस। TRILOCHAN का सेकेंडरी वाइंडिंग रोटेट नहीं करता है, लेकिन थ्री फेज induction motor का सेकेंडरी वाइंडिंग या रोटर घूमता है, रोटेट करता है। ये है TRILOCHAN और थ्री फेज induction motor की मेन डिफरेंस। उसके बाद देखो नेक्स्ट पॉइंट क्या है। नेक्स्ट पॉइंट है, in transformer the flux is produced in the primary winding and transformer transfer to secondary winding through the iron gap. देखो जो TRILOCHAN होता है वो वहाँ उसका जो प्राइमरी वाइंडिंग होता है वहाँ पर जब हम इनपुट देते हैं, पावर सप्लाई करंट इनपुट देते हैं, तब क्या होता है ना, ये जो वाइंडिंग है ये इस आयरन कोर में, ये आयरन कोर है, इस आयरन कोर में वो मैग्नेटिक फ्लक्स क्रिएट करता है। और ये जो मैग्नेटिक फ्लक्स प्राइमरी वाइंडिंग में क्रिएट होता है वो इस आयरन कोर के थ्रू सेकेंडरी वाइंडिंग तक पहुंचता है, मीन्स सेकेंडरी, सेकेंडरी वाइंडिंग तक आता है। लेकिन तो, तो TRILOCHAN में प्राइमरी वाइंडिंग से सेकेंडरी वाइंडिंग तक फ्लक्स आने के लिए उसको एक मीडियम मिल गया जिसको हम आयरन, आयरन कोर कहते हैं। लेकिन जो थ्री फेज induction motor होता है उसका मान लो ये हमारा जो स्टार्टर होता है, मान लो वो हमारा प्राइमरी वाइंडिंग है और जो रोटर होता है वो हमारा सेकेंडरी वाइंडिंग है, लेकिन दोनों के बीच में कोई भी TRILOCHAN में जैसे आयरन कोर है, लेकिन थ्री फेज induction motor में इस बीच में कोई भी मीडियम नहीं है, दोनों के बीच में एयर गैप है। तो इसीलिए क्या होता है देखो, but induction motor flux is produced in primary winding जिसको हम स्टार्टर कहते हैं, and transfer to secondary winding जिसको हम रोटर कहते हैं, थ्रू द एयर गैप। तो TRILOCHAN में फ्लक्स प्राइमरी वाइंडिंग से सेकेंडरी वाइंडिंग आयरन कोर के थ्रू आता है, लेकिन three phase induction, induction motor में जो प्राइमरी वाइंडिंग या स्टार्टर में जो फ्लक्स क्रिएट होता है वो रोटर तक एयर गैप के थ्रू आता है। तो देखो then देखो नेक्स्ट पॉइंट क्या है। नेक्स्ट पॉइंट है transformer has high efficiency because its flux pass from primary winding to secondary winding through iron core which is high permeable, permeable material. देखो ये जो TRILOCHAN होता है इसका एफिशिएंसी बहुत ज़्यादा रहता है, लगभग 98% तक ही रहता है, 98% तक रहता है। लेकिन जो हमारा थ्री फेज induction motor होता है इसका एफिशिएंसी कम रहता है, 70 से 80% के बीच में रहता है। तो क्यों होता है? क्योंकि जो मैग्नेटिक फ्लक्स प्राइमरी वाइंडिंग में प्रोड्यूस होता है वो आयरन कोर के थ्रू सेकेंडरी वाइंडिंग तक आता है, और जो ये जो आयरन कोर होता है उसमें उसका परमेबिलिटी हाई होता है, मीन्स इस आयरन कोर के थ्रू मैग्नेटिक फ्लक्स, ये जो मैग्नेटिक फ्लक्स क्रिएट होता है प्राइमरी वाइंडिंग में वो इस आयरन कोर के थ्रू आसानी से सेकेंडरी वाइंडिंग तक आता है, जिसमें ज़्यादा लॉस कुछ भी नेग्लिजिबल लॉसेस होता है। लेकिन जो एयर होता है वो high permeable material, high permeable नहीं होता है, जिसलिए क्या होता है थ्री फेज induction motor में जो प्राइमरी वाइंडिंग के जो फ्लक्स के फ्लक्स क्रिएट हो रहा था प्राइमरी वाइंडिंग में वो सेकेंडरी वाइंडिंग तक मीन्स रोटर तक पहुंचने के लिए बीच में एयर गैप आता है, और ये जो एयर गैप होता है ये हमारा गुड परमेबल मटेरियल नहीं है, तो इसीलिए क्या होता है बीच में लॉसेस बहुत ज़्यादा होता है। यही मेन करने मेन रीजन होता है जिससे क्या होता है ना थ्री फेज induction motor का लॉसेस ज़्यादा होता है, एफिशिएंसी कम होता है, और TRILOCHAN का एफिशिएंसी ज़्यादा होता है और लॉसेस कम होता है, क्योंकि थ्री फेज induction motor के मोटर में एयर गैप होता है, स्टार्टर और रोटर के बीच में एयर गैप होता है। Then देखो नेक्स्ट नेक्स्ट पॉइंट क्या है। नेक्स्ट पॉइंट है transformer frequency remain constant in both primary and secondary winding because it is stationary. देखो जो मान लो हमारा 50 हर्ट्ज हम फ्रीक्वेंसी TRILOCHAN की इनपुट में देते हैं तो आउटपुट में भी हमें 50 हर्ट्ज ही फ्रीक्वेंसी मिलता है, क्योंकि इसमें कोई भी रोटेटिंग पार्ट नहीं है। ये भी प्राइमरी वाइंडिंग भी स्टेशनरी है और सेकेंडरी वाइंडिंग भी स्टेशनरी है, और बीच में जो कोर है आयरन कोर है वो भी स्टेशनरी है, इसलिए इसका फ्रीक्वेंसी लॉसेस मीन्स वेरी नहीं होता है। इनपुट अगर हम 50 हर्ट्ज देंगे तो आउटपुट भी हमें 50 हर्ट्ज ही मिलता है। लेकिन अगर हम थ्री फेज induction motor का जो सप्लाई इनपुट होता है वहाँ पर अगर हम 50 हर्ट्ज इनपुट देंगे तो आउटपुट हमें क्या मिलेगा, उससे कम मिलेगा, क्योंकि ये एक, एक तो ये रोटेटिंग पार्ट होता है, बीच में स्टार्टर और रोटर के बीच में ये जो एयर गैप है यहाँ पर बहुत सारा लॉसेस होता है, इसीलिए इसका फ्रीक्वेंसी भी कम होता है, क्योंकि जो रोटर फ्रीक्वेंसी होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है, स्लिप इंटू स्टार्टर फ्रीक्वेंसी, ये फॉर्मूला होता है। और ये स्लिप क्या होता है, जो स्लिप ये भी याद रखो, स्लिप क्या होता है, ये जो स्टार्टर है इसका स्पीड जिसको हम कहते हैं N S minus N R क्या है, ये जो रोटर का स्पीड, दोनों को माइनस करने से हमें स्लिप का स्पीड मिलता है। तो ये था मेन डिफरेंस transformer और थ्री फेज induction motor. इसी के लिए तो दोनों एक जैसा काम करते हैं, लेकिन ये transformer रोटेट नहीं करता है, लेकिन three phase induction motor rotate करता है, इसीलिए इसको हम रोटेटिंग transformer भी कहते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।